Brought to you by Coldarin All in One, जो मिटाए सर्दी, सर दर्द, बदन दर्द, खांसी जैसे 10 लक्षण।
सेहत का ये एपिसोड आप तक लाए हैं Coldarin all in one. Rakesh 32 साल के हैं, दिल्ली के रहने वाले हैं। उन्हें टाइप 1 डायबिटीज़ है। उन्हें काफ़ी कम उम्र में डायबिटीज़ हो गया था, तब से वो इंसुलिन का इस्तेमाल कर रहे हैं। राकेश पिछले 3 सालों से बच्चा प्लान कर रहे हैं और वो सफल नहीं हो पा रहे। उन्होंने कई डॉक्टर्स को दिखाया है, उनके कई टेस्ट हुए हैं, जांच भी हुई है। पता चला कि डायबिटीज़ के कारण राकेश को इनफर्टिलिटी इश्यूज हो रहे थे, यानी बच्चा करने में दिक्कत आ रही थी। डायबिटीज़ की वजह से उनके हार्मोन्स में संतुलन नहीं बैठ पा रहा था, जिसकी वजह से उनके शुक्राणुओं पर असर पड़ रहा था। राकेश चाहते हैं कि हम अपने शो पर इस मुद्दे के बारे में बात करें। देखिए, डायबिटीज़ शरीर के कई सारे अंगों को नुकसान पहुंचाता है, ये तो हमें पता है, पर डायबिटीज़ से फर्टिलिटी पर भी असर पड़ता है, इसकी जानकारी कम ही लोगों को है। तो जो लोग डायबिटिक हैं और उन्हें बच्चा नहीं हो पा रहा है, उन्हें भी इस डायरेक्शन में सोचना चाहिए। तो सबसे पहले ये जान लेते हैं कि डायबिटीज़ पुरुषों की फर्टिलिटी पर किस तरह का असर करता है।
डायबिटीज मेलाइटिस एक बहुत ही आम समस्या है। ये एक मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है जिसमें कि इंसुलिन नामक हार्मोन की कमी होती है और इसके कारण शरीर में शुगर की मात्रा बहुत ही ज़्यादा हो जाती है और ये अत्यधिक शुगर की मात्रा शरीर के जो अंग हैं उनको खराब करने लगती है। डायबिटीज में शरीर के लगभग किसी भी अंग पर असर पड़ सकता है और वो खराब हो सकता है। पिछले कुछ वर्षों में यह स्थापित हो गया है कि डायबिटीज मेलाइटिस की वजह से पुरुषों एवं महिलाओं के जो प्रजनन अंग हैं उन पर भी विपरीत असर पड़ सकता है और उन्हें इनफर्टिलिटी हो सकती है। पुरुषों में लिबिडो में कमी यानी कि सेक्स करने की इच्छा में कमी, इरेक्टाइल डिस्फंक्शन तथा इनफर्टिलिटी, ये तीनों ही चीज़ें देखने को मिलती हैं। और ये जो लिबिडो की कमी है और इरेक्टाइल डिस्फंक्शन है यह भी इनफर्टिलिटी का कारण बन सकता है। डायबिटीज में इनफर्टिलिटी होने के कुछ मैकेनिज्म होते हैं। कोशिकाओं के लेवल पे कुछ चेंजेस हो रहे होते हैं जिसकी वजह से इनफर्टिलिटी होती है। जब इंसुलिन हार्मोन की कमी होती है तो इसकी वजह से बाकी जो शरीर में हार्मोन्स हैं जो कि शुक्राणु बनाने के लिए ज़रूरी है उनका असंतुलन हो सकता है। ब्रेन से निकलने वाले दो हार्मोन FSH एवं LH, इनमें कमी आ सकती है तथा टेस्टोस्टेरोन हार्मोन जो कि टेस्टिस से निकलता है इसमें कमी आ जाती है तथा जिसकी वजह से ये सारे हार्मोन्स का असंतुलन हो जाता है और जो स्पर्म्स बनने की प्रक्रिया है स्पर्मेटोजेनेसिस वो खराब हो जाती है और स्वस्थ स्पर्म्स नहीं बन पाते हैं जिसकी वजह से इनफर्टिलिटी हो सकती है। शरीर में जो अत्यधिक मात्रा में शुगर मौजूद होती है उसकी वजह से कोशिकाओं पे विपरीत असर पड़ने लगता है। कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स बनते हैं जिनको कि हम एडवांस ग्लाइकोसिलेटेड एंड प्रोडक्ट्स बोलते हैं। ये कोशिकाओं पे बहुत ही खराब असर डालते हैं तथा शुक्राणुओं को नुकसान पहुंचाते हैं।
रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशीज नाम की मॉलिक्यूल्स बनते हैं जो कि कोशिकाओं को डिस्ट्रॉय करते हैं, शुक्राणुओं पे विपरीत असर डालते हैं, उनका डीएनए खराब हो सकता है तथा जो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स हैं उनकी लाइनिंग खराब हो सकती है। कुल मिला के जो शुक्राणु बनने की प्रक्रिया है और उनके मैच्योर होने की प्रक्रिया है उस पर विपरीत असर पड़ता है तथा Infertility हो सकती है। शरीर की नसों पर भी यानी कि नर्वस सिस्टम पर भी विपरीत असर पड़ता है, जिसकी वजह से उनको न्यूरोपैथी हो जाती है। इस न्यूरोपैथी के कारण पुरुषों का सेक्सुअल रिस्पॉन्स कम हो जाता है, उनमें इरेक्टाइल डिस्फंक्शन हो सकता है और इरेक्टाइल डिस्फंक्शन होने की वजह से पुरुषों को Infertility हो सकती है। जिन लोगों को डायबिटीज़ है उनमें लिबिडो में कमी आना, सेक्सुअल रिस्पॉन्स कम होना, इरेक्टाइल डिस्फंक्शन होना, या फिर ऐसा कोई कपल है जो कि डायबिटिक है और बच्चे पैदा करने की कोशिश कर रहा है, उनमें अगर बच्चे नहीं हो रहे हैं, एक साल से ज़्यादा वो कोशिश कर चुके हैं, तो ये डायबिटीज़ में Infertility होने के लक्षण हो सकते हैं। इसके लिए आपको एक डॉक्टर से परामर्श ज़रूर करना चाहिए। डायबिटीज़ में शुगर का कंट्रोल सबसे ज़रूरी है। अगर कोई व्यक्ति है जिसको कि बहुत ही अर्ली एज में डायबिटीज़ हो गई है या फिर वो इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटिक हो, यानी कि टाइप 1 डायबिटीज़ है, तो उसे अपनी इंसुलिन बहुत ही बिल्कुल नियमित तौर पे लेनी चाहिए, अपने शुगर का पूरा कंट्रोल रखना चाहिए ताकि टिश्यू लेवल पे डैमेज रुक सके। इसी तरह से जो टाइप 2 डायबिटिक होते हैं, जिनको बाद की एज में डायबिटीज़ हुई है और वो अपनी दवाइयाँ खा रहे हैं, गोलियाँ खा रहे हैं, उनको नियमित रूप से लेना चाहिए। अगर गोलियों से शुगर कंट्रोल में नहीं आ रहा है तो उन्हें इंसुलिन पे स्विच ओवर करना की ज़रूरत पड़ सकती है। कुल मिला के शुगर का कंट्रोल सबसे ज़रूरी है। इसके अलावा आपको अपनी दिनचर्या में बदलाव लाना चाहिए, अपनी डाइट पे कंट्रोल करना चाहिए, अपने वज़न को कम करना चाहिए, एक स्वस्थ जीवन रखना चाहिए, नियमित रूप से व्यायाम करना चाहिए। इन सभी चीज़ों से आपको डायबिटीज़ पे कंट्रोल हो सकेगा और Infertility से बचाव हो सकता है या फिर इलाज हो सकता है। आजकल एंटीऑक्सीडेंट्स दवाइयों का उपयोग किया जा रहा है। ये दवाइयाँ जो आपके शरीर में रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशीज बन रहे हैं डायबिटीज़ की वजह से, उनको काउंटर करती हैं। हालांकि ये अभी तक प्रूव नहीं हो पाए हैं, लेकिन काफ़ी हद तक इनका असर देखा जा रहा है, लेकिन ये किसी डॉक्टर की सलाह मशवरे पे ही लेना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को इरेक्टाइल डिसफंक्शन हो रहा है तो उसको PDE5 inhibitors नाम की दवाइयाँ दी जाती हैं ताकि उनके इरेक्टाइल डिसफंक्शन को करेक्ट किया जा सके और Infertility का ट्रीटमेंट किया जा सके। कुछ ऐसे व्यक्ति भी होते हैं जिनमें Infertility के सारे उपाय फेल हो जाते हैं, उनमें आर्टिफिशियल रिप्रोडक्टिव टेक्निक्स का हमें इस्तेमाल करना पड़ता है। स्पर्म्स को टेस्टिस से एक्सट्रैक्ट करके रिप्रोडक्टिव टेक्निक से इक्सी यानी नामक प्रक्रिया के द्वारा हम लोग बच्चे पैदा करने में मदद कर सकते हैं।
डायबिटीज़ पुरुषों की फर्टिलिटी को कैसे नुकसान पहुंचाता है ये तो आपको समझ में आ ही गया होगा, इसलिए ज़रूरी है कि डायबिटीज़ को कंट्रोल में रखा जाए। डॉक्टर साहब ने जो सलाह दी है उसे ज़रूर अपनाएं, मदद मिलेगी। अब बढ़ते हैं सेहत के अगले segment की तरफ। हमें सेहत पर कई ऐसे मेल्स आए हैं जिसमें लोगों ने कहा है कि उनके होंठ काले पड़ने लगे हैं। वो जानना चाहते हैं कि ऐसा क्यों होता है। देखिए, होठों का डार्क पड़ जाना हाइपर पिगमेंटेशन के कारण होता है, यानी आपके होठों में मेलानिन का प्रोडक्शन ज़्यादा है। मेलानिन वो चीज़ होती है, वो तत्व होता है जो आपके शरीर के सेल्स बनाते हैं। मेलानिन ही आपके बालों और स्किन को कलर देता है। जितना ज़्यादा मेलानिन उतना गहरा कलर, जितना कम मेलानिन उतना लाइट। अब आपके होठों में मेलानिन ज़्यादा क्यों बनता है? इसके पीछे कई सारी वजह हो सकती हैं, जैसे बहुत ज़्यादा देर तक धूप में रहना, पानी कम पीना, सिगरेट पीना, टूथपेस्ट जो आप इस्तेमाल कर रहे हैं उसका असर हो सकता है, लिपस्टिक या फिर ऐसा कोई प्रोडक्ट आप अपने होठों पर लगा रहे हैं जैसे आपको एलर्जी हो गई हो, बहुत ज़्यादा कॉफ़ी पीना और अपने होठों को दांतों से ज़्यादा दबाना। ये तो कुछ बहुत ही आम कारण हैं। इनके अलावा कीमोथेरेपी, एनीमिया, विटामिन की कमी या फ्लोराइड का ज़्यादा इस्तेमाल भी वजह हो सकती है। फ्लोराइड एक केमिकल है जो पानी और टूथपेस्ट में डाला जाता है मुंह से बदबू को रोकने के लिए। अब ये तो हो गए कारण, इलाज के लिए क्या किया जाए? कुछ घरेलू उपाय हैं, जैसे सोने से पहले नींबू की एक फाक काट लें, उसे शक्कर में डुबोएं, फिर इस फाक को होठों पर स्क्रब करें। सुबह गुनगुने पानी से धो लें, इससे होठों पर जमी डेड स्किन निकलेगी। उसके अलावा एक कटोरी में 1 टेबलस्पून दूध लें, उसमें थोड़ी हल्दी डाल लें, उसका पेस्ट बना लें, फिर इस पेस्ट को होठों पर लगा लें, 5 मिनट तक रहने दें और उसके बाद ठंडे पानी से धो लें। धोने के बाद लिप बाम ज़रूर लगाएं। एलोवेरा का जेल भी काफ़ी असरदार रहता है, उसे लगा सकते हैं। जब सूख जाए तो उसे गुनगुने पानी से धो लें। अगर इन घरेलू नुस्खों से कोई आपको असर देखने को नहीं मिलता है तो आप डॉक्टर से मिल सकते हैं। कुछ कॉस्मेटिक ट्रीटमेंट उपलब्ध हैं, वो काफ़ी असरदार रहेंगे, समझे। अब आ रही है सेहत के आखिरी segment की, खुराक यानी झकासी health tip. Apple cider vinegar यानी सेब का सिरका। आजकल बहुत लोग अपनी डाइट में इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। माना जाता है कि इसके इस्तेमाल से वज़न बहुत तेज़ी से कम होता है। कुछ लोग तो ये भी मानते हैं कि इसके इस्तेमाल से ब्लड शुगर कंट्रोल होती है। तो क्या ये सही है? ये जानने के लिए हमने बात की फिटनेस कोच Yash Vardhan से। उन्होंने बताया कि apple cider vinegar digestion के लिए तो अच्छा होता है, लेकिन अभी तक ऐसा साइंटिफिकली प्रूफ नहीं हुआ है कि इससे weight loss हो सकता है या फिर डायबिटीज़ को कंट्रोल किया जा सकता है। साथ ही ये कहना कि इसके इस्तेमाल से ब्लड शुगर लेवल कम होता है या स्टेबल होता है सही नहीं होगा, लेकिन इसके इस्तेमाल से आप अपनी क्रेविंग्स जो खाने की होती हैं उसे कंट्रोल कर सकते हैं। इसलिए ये कहा जा सकता है कि अपनी डाइट में ऐड करना अच्छा होता है, लेकिन इसे मैजिकल मानकर ख़ासतौर पर वज़न कम करने के लिए ये सही नहीं है। आप इसे सलाद में भी शामिल कर सकते हैं।
आज सेहत पर इतना ही। अगर आप एक डॉक्टर हैं, हमसे कुछ शेयर करना चाहते हैं तो जो ईमेल आईडी इस वक्त आपको अपनी स्क्रीन पर दिख रही है उस पर हमें एक मेल भेज दीजिए। ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को लाइक करिए, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दीजिए ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। शुक्रिया।